है। तो वहीं दूसरी तरफ अब ये मामला राज्यपाल तक पहुंच गया है। एमएलसी संजय कुमार सिंह ने इस पूरे मामले में राज्यपाल से मिलकर हस्तक्षेप करने की मांग की। वहीं दूसरी ओर सरकार के अल्टीमेटम के बावजूद बिहार माध्यमिक शिक्षक संघ ने पटना में एक आपात बैठक बुलाई और कल से आंदोलन शुरू करने की घोषणा कर दी है। बिहार माध्यमिक शिक्षक संघ के महासचिव प्रसाद सिंह ने कहा कि हर हाल में आंदोलन होकर रहेगा, सरकार को जो करना है वो कर ले। शिक्षकों की बैठक का जायजा लिया है संवाददाता संजय कुमार ने।
लोक सेवा आयोग ने बिहार में शिक्षक बहाली की प्रक्रिया शुरू कर दी है। वहीं दूसरी तरफ सरकार ने अल्टीमेटम भी दिया है। अल्टीमेटम इस बात की कि बिहार में जो नियोजित शिक्षक हैं वे इस मुद्दे पर किसी भी तरह का कोई आंदोलन नहीं कर सकते हैं। इस वक्त की हम तस्वीर दिखा रहे हैं, बिहार माध्यमिक शिक्षक संघ कार्यालय की तस्वीर है, जहां पर संघ के महासचिव शत्रुघ्न प्रसाद सिंह हैं, उनके साथ एमएलसी हैं संजय जी, और इसके साथ ही जो शिक्षक हैं वो भी यहाँ पर बैठे हुए हैं। क्या मंत्रणा चल रही है और सरकार का जो ये अल्टीमेटम आया है उसको लेकर संघ क्या सोचता है, शिक्षक क्या सोचते हैं, इस बात पर हम इनके विचार जानेंगे। लेकिन एक महत्वपूर्ण बात यह है कि कल से ही आंदोलन की रूपरेखा जो है वो जो तैयार की गई है वो शुरू होने वाली है।
बिल्कुल हम शिक्षक के साथ हैं और कल से संघर्ष का कार्यक्रम शुरू है। कल हर प्रमंडल में प्रदर्शन है, फिर 22 से जिलों में धरना का कार्यक्रम चलेगा। तो हम शिक्षक संगठन और बिहार के इस नियोजित शिक्षकों के इस आंदोलन में बिल्कुल साथ हैं। जो शिक्षकों को संघर्ष से रोकने का पत्र प्रधान सचिव ने निकाला है, हम उसको लेकर महामहिम से आग्रह किए हैं कि आप संविधान के संरक्षक हैं और ऐसा पत्र सरकार ने निकाला है, आप सरकार को निर्देश दें कि उस पत्र को तुरंत वापस करे।
देखिए, हमारी तो शुरुआत हो गई एक मई से ही।
जी।
अंतर्राष्ट्रीय मजदूर दिवस एक मई को हम लोगों ने प्रतिरोध दिवस के रूप में मनाया। और अभी जो अपर मुख्य शिक्षा सचिव दीपक कुमार सिंह ने एक तानाशाही भरा पत्र, मौलिक अधिकार के हनन करने का पत्र दिया, इससे शिक्षकों में भारी आक्रोश हो गया है। हमारा प्रदर्शन पूरे राज्य के प्रमंडलीय मुख्यालय में जोरदार होगा और अप्रत्याशित जो घर में बीमार भी शिक्षक हैं वे भी निर्भीक होकर पूरे राज्य में सड़कों पर उतरेंगे।
लेकिन आप अप्रत्याशित आंदोलन की बात कर रहे हैं, सरकार ने अल्टीमेटम दिया है, कार्रवाई की बात कही है।
इस प्रकार सरकार जो धमका करके, डरा करके आंदोलन को रुकवाना चाहती है, वो दिवा स्वप्न देख रही है। यह सौदा बहुत ही महंगा सरकार के लिए साबित होने वाला है।
देखना होगा आंदोलन कहां तक पहुंचता है और दूसरी तरफ सरकार का रवैया कैसा होता है। कैमरा पर्सन मनीष जुनेजा के साथ संजय कुमार, न्यूज़ 18 पटना।